Hello and welcome to this lecture. आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं pointer with array and string. ठीक है, हमने पिछले लेक्चर में देखा था Pointer का कंसेप्ट और थोड़ा सा देखा था स्केल ऑफ Pointer। तो स्केल ऑफ Pointer को हम डिटेल के अंदर देखने वाले हैं इस वाले लेक्चर के अंदर, Pointer विथ Array के साथ और साथ ही साथ स्ट्रिंग के साथ। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बेसिक स्ट्रक्चर बना लिया है सी फाइल का। अब देखिए Pointer विथ Array कंसेप्ट है। ठीक है, तो इनडायरेक्टली हमें Array के साथ तो काम करना ही है। तो सबसे पहले हमें क्या बनाना होगा, एक Array बनाना होगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर एक डमी Array बना लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल इसकी मैं साइज रखूंगा फाइव। ठीक है, अब इसके अंदर मैं मैक्सिमम फाइव एलिमेंट्स पुटअप कर सकता हूँ। चलिए, अब मैंने यहाँ पर फाइव एलिमेंट्स भी पुटअप कर लिए। अब अगर आप इन सभी को प्रिंट करवाना चाहते हो तो आप बड़ी आसानी से फॉर लूप के जरिए प्रिंट कर सकते थे, राइट, वन बाय वन। लेकिन क्या हो अगर मुझे Pointer के थ्रू प्रिंट करवाना है। ठीक है, प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने देखा था एक वेरिएबल लिया था, उसका एड्रेस हमने Pointer के अंदर सेव किया था। ठीक है, और उस Pointer के जरिए हमने उस वेरिएबल की एक्चुअल वैल्यू निकाली थी। तो उसी तरह मुझे कुछ यहाँ पर करना है। तो इसके लिए मैं क्या कर लूंगा, सबसे पहले एक Pointer ले लूंगा, फॉर एग्जाम्पल Pointer पी। ठीक है, अब पी के अंदर आप सोचोगे कि इस तरह से आप पुटअप कर सकते हो। ठीक है, Array, हाँ इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसा ही आप इस तरह से करोगे तो आप क्या सोचोगे फर्स्ट टाइम कि पूरे Array का एड्रेस आपने पास कर दिया पी के अंदर। ठीक है, आपको यही लगेगा कि पूरे एड्रेस का, यानी कि पांचों पांच एलिमेंट का एड्रेस आपने एक ही साथ पुटअप कर दिया, किसके अंदर, Pointer के अंदर। लेकिन ऐसा नहीं है। जब भी आप इस तरह की सिंटेक्स लिखते हो एड्रेस ऑफ ए, फिर चाहे वो कोई वेरिएबल हो, फिर चाहे वो कोई स्ट्रिंग हो या फिर कोई Array हो, ऑलवेज एंड ऑलवेज अगर वो Array या फिर स्ट्रिंग होता है ना, तो फिर उसका फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस ही पी के अंदर सेव होता है। भले ही आपने यहाँ पर इस तरह से लिखा है कि एड्रेस ऑफ ए, यानी कि आपको दिखेगा कि पूरे एड्रेस, पूरे Array का एड्रेस गया है इसके अंदर, लेकिन इनडायरेक्टली पूरे Array का एड्रेस नहीं है, बल्कि इस Array के अंदर मौजूद ओनली फर्स्ट एलिमेंट का ही एड्रेस पी के अंदर गया है। यानी कि इनडायरेक्टली यहाँ पर आपने इस तरह से लिखा है address of A of zero, इस तरह से। ठीक है, तो हाँ आप इस तरह से भी लिख सकते हो या फिर इस तरह से भी लिख सकते हो, दोनों का मीनिंग एग्जैक्ट सेम है। कई कंपाइलर्स के अंदर, कई एडिटर्स के अंदर आपकी ये वाली सिंटेक्स नहीं चलेगी। फॉर एग्जांपल टर्बो सी के अंदर कई सारे ऐसे वर्जन है जिसके अंदर ये वाली आपकी सिंटेक्स नहीं चलेगी, वहां पर आपको कंपलसरी इसी तरह से लिखना होगा कि पूरे एड्रेस के अंदर जो जीरो पोजीशन पर है ना, उसी का एड्रेस मुझे पी के अंदर स्टोर करना है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप डेव सी प्लस प्लस के अंदर या फिर कोई मॉडर्न एडिटर्स के अंदर इस तरह की सिंटेक्स भी लिख सकते हो। ठीक है, पूरे Array का एड्रेस आपको दिखेगा यहाँ पर, लेकिन क्या है ये ओनली फर्स्ट एलिमेंट का ही एड्रेस है, भले ही आपने इस तरह से लिखा है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है कि ओनली सिक्स का जो एड्रेस होगा ना, वही आपने पी के अंदर सेव किया है। चलिए देखते हैं हम इसको प्रिंट करवा कर। मैं यहाँ पर लिखता हूँ प्रिंट एफ परसेंटेज यू, ठीक है, उसका एड्रेस मुझे चाहिए था और साथ ही साथ उसकी वैल्यू भी चाहिए, तो मैंने लिखा परसेंटेज डी। ओके, अब एड्रेस हम किस तरह से निकालेंगे, तो कि ऑलरेडी हमने पूरा एड्रेस तो किसके अंदर सेव किया, पी के अंदर सेव किया ही है ना, तो हमें यहाँ पर प्रिंट कर देना है पी, ठीक है। तो अब ये पी की वैल्यू हुई मेमोरी एड्रेस, वो परसेंटेज यू के अंदर स्टोर हो जाएगी। अब दूसरा हमें वैल्यू चाहिए थी, ठीक है, तो वैल्यू भी हम निकाल सकते हैं। पिछले लेक्चर में हमने देखा था वैल्यू ऑफ पी कुछ इस तरह से, ठीक है। चलिए अब मैंने सेव किया, अगेन कंपाइल एंड रन। अब देखते हैं हमारा आउटपुट क्या आता है। देखिए अब हमारा आउटपुट सक्सेसफुली आ चुका है, ये हमारा मेमोरी एड्रेस भी आ गया और साथ ही साथ हमारी वैल्यू भी आ गई सिक्स, ठीक है। तो अब ये साबित हो गया कि आपने जब भी इस तरह से लिखा था, पूरे Array का एड्रेस पास किया था, तब ओनली एंड ओनली जो ये आपका फर्स्ट एलिमेंट होगा ना, उसी का एड्रेस पास होगा, ठीक है। फिर चाहो तो आप इस तरह से भी लिख सकते हो, इट मेक्स सेंस, ओके। चलिए अब मैंने इस फाइल को कर दिया क्लोज। अब सपोज मुझे नेक्स्ट वाला एड्रेस चाहिए, ठीक है, टू का, तो मैं सिंपल क्या करूंगा, यहाँ पर स्केल को बढ़ाता जाऊंगा। देखिए किस तरह से इस पूरी लाइन को अगेन हम करेंगे रीयूज। अब सपोज एक जनरल नॉलेज वाली बात है, अगर आप पी के अंदर जीरो स्टोर करवाते हो, ठीक है, पी आपका क्या था, मेमोरी एड्रेस था ना, ठीक है, मेमोरी एड्रेस हमें रैंडमली कुछ भी मिला था पिछली बार, इसके अंदर आप जीरो स्टोर कराओगे तो क्या होगा, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। उसी तरह से आप यहाँ पर भी करवा सकते हो कि पी प्लस जीरो जो वैल्यू आएगी उसका मुझे क्या चाहिए, एड्रेस चाहिए, ठीक है। तो ये तो बात वही हुई, ऊपर वाली सेम लाइन नीचे वाली लाइन के बराबर है, एग्जैक्टली आइडेंटिकल है दोनों लाइंस, ठीक है। चलिए सेव किया, अगेन कंपाइल एंड रन, तो देखिए आपको सेम टू सेम आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो जीरो का कोई मीनिंग नहीं होता जब भी हम एडिशन की बात करते हैं तब, ठीक है। किसी भी नंबर्स के अंदर अगर आप जीरो को ऐड करवाते हो तो वही पुराना नंबर ही रहेगा पी हमारे केस के अंदर, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो ये जो सिनारियो हुआ ना उसको क्या कहते हैं, यानी कि आपने तो क्या ट्राई किया, पूरे Array का एड्रेस स्टोर करवाने के लिए ट्राई किया था, राइट, यहाँ पर, लेकिन इनडायरेक्टली हो क्या रहा है, Array का जो फर्स्ट एलिमेंट है ना, जो जीरो पोजीशन पर, उसी का एड्रेस स्टोर हो रहा है Pointer के अंदर। तो इस एड्रेस को हम प्रोग्रामेटिकली बेस एड्रेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बेस एड्रेस। ये वर्ड आपको याद रखना है। बेस एड्रेस यानी कि क्या, पूरे Array में से जो फर्स्ट एलिमेंट होगा ना जीरो पोजीशन पर, उसका एलिमेंट का एड्रेस, ठीक है। यानी कि हमारे केस में सिक्स का एड्रेस क्या हुआ, बेस एड्रेस हुआ। तो जो पूरे Array का बेस एड्रेस होगा, यानी कि ऑब्वियसली जो पहला वाला एड्रेस, वही आपके Pointer के अंदर जाएगा, पूरे Array का एड्रेस नहीं जाएगा, ठीक है। ये एक बात आपको अपने दिमाग में डाल देनी है। चलिए फिर हमने जीरो को क्या किया, प्लस किया, ठीक है, ऐड किया इसके अंदर। चलिए अब इसी तरह से मैं इस लाइन को अगेन रीयूज करूंगा, लेकिन अब इस बार मैं वन को ऐड करूंगा, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर के अंदर देखा था, जब भी आप वन को ऐड करते हो किसी भी एड्रेस के अंदर वन को ऐड करोगे, यानी कि इनडायरेक्टली रैम के अंदर क्या होता है, फोर बाइट्स आपकी ऐड हो रही होती है, ठीक है। यानी कि अगर यहाँ पर आपका एड्रेस था फॉर एग्जाम्पल ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो अब आपने प्लस वन कर दिया तो अब आपका एड्रेस क्या आएगा, फोर बाइट्स आप इसके अंदर ऐड कर दो तो आएगा ट्वेंटी नाइन, ठीक है। किसी सिस्टम के अंदर ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी नाइन होगा, किसी सिस्टम में ट्वेंटी वन होगा, ठीक है। अगर रिवर्स ऑर्डर के अंदर चल रहा होता है वो वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं प्रीवियस लेक्चर के अंदर। चलिए, तो इस तरह से आपकी फोर बाइट्स बढ़ जाएगी या फिर घट जाएगी, ठीक है। चलिए अब सेव करते हैं, देखते हैं। तो अब देखिए हमारा पहले का एड्रेस था 52, लेकिन अब हमने जब भी प्लस वन किया तो इस बार देखिए इंक्रीमेंट ऑर्डर के अंदर फोर बाइट्स आपकी ऐड हो गई। पहले 52 था, अब हो गया 56, यानी कि आगे बढ़ा, ठीक है। तो आगे वाला एलिमेंट क्या आया आपका, दो आ गया, देखिए, ठीक है। पहले सिक्स था, फोर बाइट आपने ऐड किया, यानी कि एक नया इंटीजर बन गया, और नेक्स्ट वाला आया टू। तो इस तरह से आपने स्केल ऑफ Pointer की मदद से Array का दूसरा एलिमेंट भी क्या करवा लिया, एक्सेस करवा लिया, ठीक है। लेकिन ये वाली लाइन आपको दो बार लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये 16 नंबर वाली लाइन और 17 नंबर वाली लाइन एग्जैक्टली आइडेंटिकल है, सेम टू सेम, क्योंकि आप जीरो ऐड करवा रहे हो जो कि मीनिंगलेस है, ठीक है। चलिए तो मैं इस लाइन को फिलहाल कर देता हूँ कमेंट आउट, ओके। चलिए ये आपने क्या किया, प्लस वन की मदद से Pointer का जो बाय डिफॉल्ट स्केल होता है उसके अंदर एक ऐड किया, यानी कि आपने स्केल ऑफ Pointer को बढ़ा दिया, इंक्रीमेंट कर दिया, ठीक है। चलिए अब इसी तरह से एक और लाइन में लिखूंगा। अब मैं यहाँ पर दो से उसका स्केल बढ़ा दूंगा, यानी कि पी की जो करंट वैल्यू थी ना, ठीक है, जो मेन उसकी वैल्यू थी, उसके अंदर आपने दो ऐड किए, दो इंटीजर ऐड किया, यानी कि एट बाइट्स आपने ऐड कर दी, ठीक है। तो अब छह के नेक्स्ट वाला एलिमेंट और उसके नेक्स्ट वाला एलिमेंट एट आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर। चलिए अब मैंने सेव किया, अगेन कंपाइल एंड रन। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो आपको एट मिल चुका है, ठीक है। और मेमोरी के अंदर डिफरेंस भी देख सकते हो, पहले था 52, फिर फोर बाइट्स ऐड हुए तो हो गया 56, अगेन फोर बाइट्स ऐड किया आपने तो अब हो गया 60, ठीक है। तो इस तरह से वन बाय वन आप सभी एलिमेंट्स को क्या करवा सकते हो, अचीव करवा सकते हो, ठीक है। चलिए दो बार में एक और बार लाइन लिखनी होगी, p प्लस थ्री, यहाँ पर भी p प्लस थ्री, ठीक है, और एक और बार लास्ट में p प्लस फोर, ठीक है। चलिए सेव किया इसको, कंपाइल एंड रन। तो अब आप देख सकते हो आपका पूरा Array प्रिंट होकर आ चुका है six two eight three nine. तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो six two eight three nine with memory address, ठीक है। परफेक्ट फोर का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा each and every memory address के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से हमने पूरे Array को विथआउट इंडेक्स वैल्यू यूज किया, यानी कि एक्सेस कर लिया विथआउट इंडेक्स वैल्यू। हमने यहाँ पर कहीं पर भी इंडेक्स वैल्यू पास नहीं की, सिर्फ और सिर्फ Pointer का यूज किया और उसकी वैल्यू का, ठीक है। तो इस कंसेप्ट को बोला जाएगा स्केल ऑफ Pointer. प्रीवियसली उसका स्केल कुछ भी नहीं था, यानी कि प्लस जीरो के बराबर ही था, ठीक है। तो ये दोनों लाइन सेम थे ना, तो आपने Pointer का स्केल बढ़ाया प्लस वन से, अगेन बढ़ाया, वन बाय वन आप बढ़ाते गए, ठीक है। तो आपका मेमोरी एड्रेस आगे बढ़ता जाएगा, पॉइंट आउट करता जाएगा, ठीक है। हाँ, अगर आपके पास 10 एलिमेंट है तो आपको ये लाइन कितनी बार लिखनी होगी, 10 बार लिखनी होगी। अगर आपके पास 100 एलिमेंट है तो आपको ये लाइन कितनी बार लिखनी होगी, 100 बार लिखनी होगी। लेकिन वो थोड़ा सा आपका लेंथी कोड हो जाएगा, ठीक है। उसको रिड्यूस करने के लिए आप क्या कर सकते हो, फॉर लूप घुमा सकते हो बड़ी आसानी से, ठीक है। हमें सेम पैटर्न तो मिल ही चुकी है यहाँ पर, ठीक है, सिर्फ प्लस प्लस करके आगे बढ़ते जाना है, राइट। चलिए, तो हम क्या करेंगे, इसको पूरे फॉर लूप के अंदर कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो मैं सभी लाइन यहाँ पर मिटा देता हूँ। हमारी एक कॉमन पैटर्न क्या है, देखिए ये वाली हमारी पैटर्न है, राइट। पी की जो करंट वैल्यू है उसके अंदर पहले आएगी इंडेक्स वैल्यू 0, फिर 1, 2, 3 और 4, ठीक है। तो हमें लूप 0 से स्टार्ट करनी है, 4 तक घुमानी है, ठीक है। तो इसके लिए मैं पहले तो इंटीजर ले लूंगा आई, और अब मैं यहाँ पर घुमा दूंगा फॉर लूप। चलिए 4 को हम स्टार्ट करेंगे आई बराबर 0 से, कहाँ तक ले जाएंगे, I less और equal to 4, I plus plus, ठीक है। अब वन बाय वन हमें प्रिंट एफ वाली लाइन चलानी थी, राइट। सबसे पहले यहाँ पर क्या आएगा, 0 आएगा, उसके बाद 1, उसके बाद 2। तो हमें यहाँ पर सिंपल क्या रिप्लेस करना है, आई को, ठीक है, क्योंकि आई की वैल्यू ही हम 0 से 4 तक घुमा रहे हैं, तो वन बाय वन यहाँ पर आई की वैल्यू पुटअप होती जाएगी, ठीक है। चलिए बस इतना सा हमें करना था, सिंपल फॉर लूप है। ओके, सेव किया, अगेन कंपाइल एंड रन। तो अब आप देख सकते हो हमें वही वाला पुराना आउटपुट देखने को मिलेगा, 62839, पूरा एरे आपका प्रिंट होकर आ चुका है, ठीक है। तो विथआउट यूजिंग एरे वेरिएबल, देखिए हमने यहाँ पर कहीं पर भी एरे के वेरिएबल को टच नहीं किया, उसको एक्सेस ही नहीं किया, हम डायरेक्टली किससे प्रिंट आउट करवा रहे हैं, Pointer की मदद से, ठीक है। तो ये ब्यूटी है आपकी Pointer की with help of scale of pointer. Okay, चलिए इसको आप नोट डाउन कर लो। यह था आपका एरे विथ Pointer, ठीक है। ये फर्स्ट टाइप था आपका, एरे को आपने एक्सेस करवाया, ठीक है, लेकिन किसकी मदद से, स्केल ऑफ Pointer की मदद से। ये जो आप प्लस कर रहे हो या फिर आप घटाते हो, ठीक है, कईयों के सिस्टम में आपको घटाना होगा, क्योंकि अगर आपका Pointer डिक्रीमेंट हो रहा होगा फोर फोर बाइट से तो आपको यहाँ पर ऑब्वियसली माइनस लिखना होगा। फिलहाल मेरे सिस्टम के अंदर इंक्रीमेंट हो रहा था तो मैंने यहाँ पर लिखा प्लस, ठीक है। It depends on your system, आपको केयरफुली एनालिसिस करना है, ओके। चलिए, तो ये आपकी फर्स्ट मेथड थी, एरे को एक्सेस करने के लिए आपने क्या यूज किया, स्केल ऑफ Pointer यूज किया। लेकिन हमारे पास एक और मेथड है, स्केल ऑफ Pointer के बजाय भी आप अगर एरे को एक्सेस करवाना चाहते हो तो किस तरह से करवाओगे, ठीक है, वो हमें देखना है। देखिए तो सबसे पहले तो मैं सब मिटा देता हूं, ओके। अब यहां पर आपने किया क्या था, देखिए आपने एक सिंपल Pointer बनाया था, ठीक है। उस Pointer के अंदर आपने बेस एड्रेस स्टोर किया था, पूरे एरे का एड्रेस स्टोर नहीं किया था, आपने only and only base address store किया था। बेस एड्रेस यानी कि क्या, मैंने अभी भी बताया, एरे के फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस यानी कि 6 का एड्रेस, उसी को बोला जाएगा बेस एड्रेस।
ठीक है, तो Pointer के अंदर तो सिर्फ और सिर्फ किसका एड्रेस स्टोर हुआ, फर्स्ट एलिमेंट का हुआ ना। हमने इंडिविजुअली सभी का एलिमेंट का क्या नहीं करवाया, एड्रेस स्टोर नहीं करवाया। आप चाहो तो सभी का एड्रेस अलग-अलग Pointer बनाकर उसके अंदर ऐड करवा सकते हो। ठीक है, देखिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल पी वन, ठीक है, उसी तरह से हम फाइव पॉइंटर्स बनाएंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास फाइव वैल्यूज है इसलिए। उसी तरह से P two, P three, P four and pointer P five. ठीक है, हमारे पास फाइव Pointer बन गए। क्यों? क्योंकि हमें फाइव एलिमेंट्स का अलग-अलग variables each and every pointer के अंदर स्टोर करवाना है। देखिए किस तरह से पी वन के अंदर मैं स्टोर करवाऊंगा address of A of zero. ठीक है, address of A of zero. देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, एक्सप्लिसिटली बोला कि Array का जो फर्स्ट एलिमेंट होगा ना ए ऑफ जीरो पर, ठीक है, उसका एड्रेस मैं स्टोर कराऊंगा पी वन के अंदर। उसी तरह से पी टू के अंदर नेक्स्ट एलिमेंट का एड्रेस स्टोर कराऊंगा, यानी कि ए ऑफ वन का। ठीक है, यानी कि टू का एड्रेस अब मैंने स्टोर करवा दिया पी टू के अंदर। उसी तरह से आपको ये लाइन रिपीट करते जानी है पांचों एलिमेंट के लिए। ठीक है, एक बार आएगा आपका पी थ्री, उसके अंदर क्या होगा, ए ऑफ टू होगा। ठीक है, then after A of three वो किसके अंदर होगा, पी फोर के अंदर, and then after P five के अंदर क्या होगा, तो क्या आपका ए ऑफ फोर। ठीक है, इस तरह से आपने पांच अलग-अलग पॉइंटर्स बनाए, पांचों के अंदर वन बाय वन सभी का क्या डाल दिया, एड्रेस डाल दिया। ठीक है, तो ये सेम कंसेप्ट हो गया हमारे प्रीवियस सेशन के लिए। ठीक है, तो हमने सिंपल पॉइंटर्स ही बनाए, इसके अंदर कुछ नया तो है नहीं। ठीक है, चलिए अब आप इन सभी को वन बाय वन प्रिंट करवा सकते हो। चलिए प्रिंट एफ, सबसे पहले परसेंटेज यू और उसके ऊपर मौजूद परसेंटेज डी, देन आफ्टर मैं यहाँ पर प्रिंट करूंगा पी वन की वैल्यू पहली बार, and then after P one की वैल्यू। ठीक है, यहाँ पर पी वन वो एड्रेस देगा यू के अंदर और वैल्यू ऑफ पी वन वो उसकी एक्चुअल वैल्यू देगा। ठीक है, चलो तो इसी लाइन को हमें करना है कॉपी फोर टाइम्स, क्योंकि हमारे पास टोटल कितने एलिमेंट्स थे, फाइव एलिमेंट्स थे। ठीक है, और सभी पर अब यहाँ पर आपको रिप्लेस करना है पी टू, यहाँ पर P three, next P four and last P five. ठीक है, चलिए आपने सेव कर दिया, अगेन कंपाइल एंड रन। तो आप देख सकते हो आपको सेम आउटपुट देखने को मिलेगा जैसा कि हमने पहले देखा। ठीक है, सभी के अंदर फोर फोर बाइट्स का डिफरेंस है और आपका पूरा Array भी परफेक्टली प्रिंट होकर आ चुका है। ठीक है, जो भी आपने यहाँ पर बनाया हुआ होगा वो सिक्स टू एट थ्री नाइन। तो ये आपकी मैनुअल चीज होगी ना। ठीक है, पहला चीज क्या था, पहली मेथड हमने क्या देखी, स्केल ऑफ Pointer की मदद से पूरे Array को हमने एक्सेस किया। ये चीज हमने क्या देखी, वन बाय वन जितने एलिमेंट थे उतने ही हमने Pointer बनाए।
सभी एलिमेंट्स की अलग अलग मेमोरी एड्रेस की वैल्यू हमने अलग अलग Pointer के अंदर स्टोर करवाई और उसको हमने डिपेंडेंटली क्या किया, कॉल किया, ठीक है। तो ये तो आपको बहुत ही मैनुअल वे हो गया, आपको थोड़ा सा ऑटोमेट करना है इस प्रोसेस को। अब ऑब्वियसली बात है आपके पास 100 एलिमेंट हो गए तो क्या आप 100 इस तरह से Pointer बनाना चाहोगे? कभी भी नहीं, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर क्या बनाना होगा, एक Array बनाना होगा। जी हाँ, Pointer का भी Array बन सकता है, ठीक है, Array ऑफ Pointer. चलिए तो हम तीसरी चीज वो देखेंगे, तीसरी मेथड। सबसे पहले इस मेथड को आप नोट डाउन कर लो। ये आपकी दूसरी मेथड थी Array को Pointer के थ्रू एक्सेस करने के लिए। पहली मेथड कौन सी थी, अभी अभी हमने देखी स्केल ऑफ Pointer वाली, ठीक है, ये आपकी दूसरी मेथड। अब मैं लास्ट तीसरी मेथड बताऊंगा जो कि बहुत ही आसान है और थोड़ी ऑफिशियल उसको बोल सकते हैं, Array ऑफ Pointer, ठीक है। लेकिन उसको समझने से पहले आपको एक फिगर दे यहाँ पर एनालिसिस करनी है। देखिए Array ऑफ Pointer आपको इस तरह से बनाना है, ठीक है। सपोज हमारे पास चार एलिमेंट थे, 10, 20, 30 एंड 40, तो उन सभी को अलग अलग स्टोर करने के लिए आपको कितने पॉइंटर्स चाहिए, चार पॉइंटर्स चाहिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर उसे वही तो किया था, देखिए हमारे पास पांच एलिमेंट्स थे तो मैंने अलग अलग पांच पॉइंटर्स बना दिए, सभी के अंदर अकॉर्डिंगली उसकी वैल्यू पास कर दी। तो देखिए सेम यहाँ पर है, आपके पास चार एलिमेंट है, ठीक है, चारों एलिमेंट के लिए आपको चार अलग अलग Pointer बनाने थे, लेकिन यहाँ पर क्या किया गया है, Pointer का पूरा Array बना दिया, ठीक है। यानी कि आपने लिमिट स्पेसिफाई कर दी। सपोज मुझे एक Pointer बना था जिसका मुझे Array की साइज 4 चाहिए थी, ठीक है। तो इनडायरेक्टली यहाँ पर देखिए कमेंट करके लिखा हुआ है आपके पास टोटल अलग अलग चार पॉइंटर्स बन जाएंगे, ठीक है। उसके अंदर वन बाय वन आप क्या करवा सकते हो, ये वैल्यू इंसर्ट करवा सकते हो, ठीक है। देखिए किस तरह से, सपोज ये हमारी मैनुअल वे हो गया, इसको हमें थोड़ा सा ऑटोमेट करना है, ठीक है। तो मैं इस सभी चीज को मिटा दूंगा। हमें इनडायरेक्टली कितने पॉइंटर्स बनाने हैं, पांच पॉइंट बनाने हैं, ठीक है, इन सभी का एड्रेस अलग अलग स्टोर करने के लिए। तो आप क्या करवा सकते हो, यहाँ पर पूरा Pointer का Array बना दो 5 लिमिट वाला, इस तरह से, ठीक है। क्या किया आपने, 5 लिमिट वाला Pointer का ही Array बना दिया। आप सिंपल Array तो बनाते ही थे इंटीजर का, आप चाहो तो इस तरह से Pointer का भी Array बना सकते हो। तो यहाँ पर आपने 5 पॉइंटर्स बना लिए सिंपल। अब आपको मैन्युअली लिखने की जरूरत नहीं है, pointer P one comma pointer P two comma pointer P three, ठीक है। इस तरह से मैनुअल जो हमने अभी अभी लिखा था वो अब आपको लिखने की जरूरत नहीं है। सिंपल आपने इस तरह से नोटिस कर दिया, ठीक है। यानी कि बैकएंड के अंदर अब आपके कितने पॉइंटर्स बन गए, 5 अलग अलग पॉइंटर्स बन गए। पहला हो गया पी जीरो, दूसरा हो गया पी वन, एंड उसी तरह से up to last P five या फिर 4, ठीक है। हमारे पास 5 एलिमेंट्स है इसलिए 0 से 4। तो इस तरह से आपने वन बाय वन सभी के एलिमेंट्स की वैल्यू या फिर उसके एड्रेस की वैल्यू पी ऑफ 5 के अंदर इंसर्ट करानी है। देखिए किस तरह से, सबसे पहले तो आपको 5 टाइम्स यानी कि इन सभी का एड्रेस चाहिए होगा, ठीक है। और उन सभी का एड्रेस मिलते ही आपको इसके अंदर पहले तो असाइन करना होगा वन बाय वन।
तो आप मैन्युअली भी कर सकते हो। Suppose address of A of zero का एड्रेस मुझे Pointer पी जीरो के अंदर चाहिए, तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ P of zero is equal to address of A, ठीक है। उसी तरह से ये दूसरे वाले का एड्रेस मुझे Pointer पी वन के अंदर चाहिए, तो मैं अगेन लिख सकता हूँ पी ऑफ वन के अंदर मुझे क्या चाहिए, एड्रेस ऑफ ए वन, ठीक है। लेकिन ये सभी प्रोसेस आपको रिपीट करनी होगी ना फाइव टाइम्स। इससे ऐसा क्या होता, आप फॉर लूप घुमा दो, ठीक है। फॉर लूप कहाँ से कहाँ तक घुमाओगे, Array की जितनी इंडेक्स वैल्यू है वहां से। सपोज यहाँ पर है मेरी इंडेक्स वैल्यू जीरो, फिर वन टू थ्री एंड फोर, तो आपको जीरो से स्टार्ट करना है, फोर तक जाना है, ठीक है। तो सपोज मैंने यहाँ पर लिख दिया i is equal to zero, i less और equal to four and i plus plus, okay. अब आपको सबसे पहले तो इन सभी के एड्रेस को Pointer के अंदर असाइन करना है, यानी कि पी ऑफ आई के अंदर आपको एड्रेस देना है ए ऑफ आई का, ठीक है। ये वही चीज हुई जो कि हमने यहाँ पर अभी अभी लिखी थी, ठीक है। P of one is equal to address of A of one, वो वाली चीज। तो वो पांच स्टेप आपको वहां पर बाहर मैन्युअली ना लिखने पड़े, इसलिए आपने यहाँ पर फॉर लूप के अंदर लिख दिए वन बाय वन। अब देखिए सबसे पहले आई की वैल्यू आएगी जीरो, तो यहाँ पर हो गया address of A of zero, यानी कि फर्स्ट वाला एलिमेंट, और यहाँ पर हो गया पी ऑफ जीरो, यानी कि ये वाला Pointer, ठीक है। तो वन बाय वन आई की वैल्यू घूमती जाएगी, इंक्रीमेंट होती जाएगी, सभी एड्रेस के एलिमेंट्स यहाँ पर आपके असाइन होते जाएंगे, ठीक है। पी ऑफ वन के अंदर, टू के अंदर, अप टू फोर के अंदर, वन बाय वन आपने सभी के एड्रेस पी ऑफ आई के अंदर सेव करवा लिए, ठीक है। ओके, सेव करवा लेने के बाद अब आपको उस Pointer की मदद से Array को एक्सेस करना था, राइट। तो अभी आप यहाँ पर बड़ी आसानी से प्रिंटफ करवा सकते हो। चलिए परसेंटेज यू एड्रेस के लिए और परसेंटेज डी वैल्यू के लिए। तो पहले हमें चाहिए एड्रेस, तो एड्रेस आपने अभी अभी स्टोर करवाया किसके अंदर, पी ऑफ आई के अंदर, तो आप यहाँ पर पास कर दो P of I. Then after उसके अंदर मौजूद वैल्यू भी आपको चाहिए ना, उस एड्रेस के अंदर मौजूद वैल्यू, यानी कि इनडायरेक्टली आपको ये एलिमेंट भी चाहिए थे, तो आप सिंपल यहाँ पर करवा सकते हो value of P of I, ठीक है। ये सेम चीज होगी। तो अब देखिए आपका सिंपल सा प्रोग्राम हो गया, बड़ा ही शॉर्ट, ठीक है। चलिए सेव किया मैंने, कंपाइल एंड रन, तो अब आप देख सकते हो वही आपका परफेक्ट आउटपुट आ रहा है, six two eight three and nine, ठीक है। आप यहाँ पर सभी की एड्रेस वैल्यू भी देख सकते हो, सभी एड्रेस वैल्यू के अंदर देखिए डिफरेंस कितना है, फोर बाइट्स का डिफरेंस है, ठीक है। तो ये था आपका तीसरा ऑफिशियल वे। ये जो आपने Array बनाया ना थर्टीन नंबर की लाइन के अंदर, उसी को बोलते हैं हम Array ऑफ Pointer, ठीक है। ये सिंपल Array नहीं है, ये कोई ऑर्डिनरी Array नहीं है, ये किसका Array है, Pointer का Array है, ठीक है। इसलिए इसको बोला जाता है Array ऑफ Pointer. क्लियर। चलिए अब आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। ये हो गया आपका concept clear array of pointer का।
ओके, अब जिसको ये वाली लाइन समझने में दिक्कत हो रही है वो सिंपल क्या करो, आई की वैल्यू सबसे पहले जीरो इमेजिन कर लो, ठीक है। यहाँ पर जीरो को पुटअप कर दो तो यहाँ पर आई की वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई। यहाँ पर भी आई की वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई, ठीक है। तो अब देखिए ये वाली लाइन क्या बन गई, ए ऑफ जीरो का एड्रेस यानी कि सिक्स का एड्रेस आपने पास कर दिया पी ऑफ जीरो के अंदर, डन। अब यहाँ पर भी आई की वैल्यू आप जीरो पास कर दो, तो अब देखिए पी ऑफ जीरो का एड्रेस जो आपने अभी भी यहाँ पर अचीव किया वो आपने यहाँ पर प्रिंट करवा दिया। देन आफ्टर उस एड्रेस पर मौजूद वैल्यू यानी कि सिक्स, ठीक है, उसको भी आपने क्या करवा दिया, यहाँ पर प्रिंट करवा दिया, ठीक है। चलिए ये सिक्स एलिमेंट के लिए चीज हो गई। अब आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होगी, प्लस प्लस होगी, यानी कि अब आई की वैल्यू होगी वन। तो अब यहाँ पर आई की वैल्यू वन पुटअप कर दो, ठीक है, सभी जगह पर। तो अब देखिए ए ऑफ वन का एड्रेस यानी कि दो का एड्रेस आपने पुटअप करवा लिया पी ऑफ वन के अंदर, यानी कि यहाँ। देन आफ्टर आपने वो एड्रेस प्रिंट कर दिया और उस एड्रेस के ऊपर मौजूद वैल्यू को भी प्रिंट करवा दिया, यानी कि प्रिंट हो गया आपका टू, ठीक है। इसी तरह से आई की वैल्यू यहाँ पर इंक्रीमेंट करते जाइए, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ पर लिखा था आई डायनेमिकली जैसे ही लूप घूमती जाएगी आई की वैल्यू जीरो से चार रिप्लेस होती जाएगी, ठीक है। चलिए ये था आपका simple concept array of pointer का, क्लियर, ओके। चलिए अब नेक्स्ट कंसेप्ट हम देखते हैं एरे ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है। अब स्ट्रिंग के साथ Pointer को आप किस तरह से अचीव कर सकते हो, इंप्लीमेंट कर सकते हो, ओके। चलिए तो मैं यहाँ पर सबसे पहले ले लूंगा एक कोई भी एक random string, for example name मैंने ले लिया, ठीक है। यहाँ पर कोई भी मैं नेम लिख देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल व्हाइट। चलिए इस तरह से मैंने कोई नेम ले लिया, ठीक है। अब इसको मैं प्रिंट करवाना चाहता हूँ विथ हेल्प ऑफ Pointer, ठीक है। तो Pointer की मदद से आप किस तरह से करवा सकोगे। अब ऑब्वियसली आपके पास यहाँ पर एरे ऑफ कैरेक्टर्स है, यानी कि आपको Pointer किसका बनाना होगा, कैरेक्टर का ही बनाना होगा, राइट। तो Pointer पी मैंने बना लिया। अब पी के अंदर आप असाइन कर रहे हो एड्रेस ऑफ नेम, ठीक है। जैसा कि हमने सेम पहली मेथड की थी ना एरे के साथ, वही हम रिपीट कर रहे हैं स्ट्रिंग के साथ, ठीक है। तो देखते, चलिए देखते कि आता है या नहीं आउटपुट हमारा परफेक्ट। तो इसके लिए हम पहले तो टेस्ट करेंगे प्रिंट एफ। प्रिंट एफ के अंदर परसेंटेज यू एड्रेस के लिए and then after percentage C, ठीक है, कैरेक्टर के लिए, ओके। चलिए देन आफ्टर यहाँ पर हम पुटअप करेंगे पहले तो पी की वैल्यू यानी कि एड्रेस की वैल्यू एंड देन आफ्टर उस एड्रेस के ऊपर मौजूद वैल्यू। चलिए तो अब मैंने सेव किया, अगेन कंपाइल एंड रन। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो हमें आउटपुट के अंदर डब्ल्यू मिल चुका है, ठीक है, यानी कि सेम वही वाला कंसेप्ट है बेस एड्रेस वाला, ठीक है। तो मतलब आपने यहाँ पर जैसे ही इस तरह से लिखा, आप इनडायरेक्टली क्या करवाना चाह रहे हो, address of name ऑफ़ ज़ीरो यानी कि बेस एड्रेस आपकी पूरी स्ट्रिंग का बेस एड्रेस कौन सा हुआ? जो कि फ़र्स्ट कैरेक्टर का एड्रेस होगा, वही होगा, ठीक है? तो नेम ऑफ़ ज़ीरो लिखो एड्रेस ऑफ़ या फिर ये पूरी इस तरह से लिखो, दोनों का मतलब सेम ही है, ठीक है? चलिए तो इसको पहली मेथड से हम सोल्व करेंगे, जैसा कि हमने सेम Array ऑफ़ Pointer के साथ किया था राइट स्केल वाली मेथड स्केल ऑफ़ Pointer इसका बढ़ाते जाएँगे। चलो तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर होता है ज़ीरो ठीक है? अब मैं यहाँ पर पुटअप करूँगा प्लस वन ठीक है? चलिए, इसको भी हम पुटअप करेंगे ब्रैकेट्स के अंदर प्लस वन ओके चलिए, अब मैंने सेव कर लिया अगेन कंपाइल एंड रन तो आप देख सकते हो आपको डब्ल्यू के बाद एच भी मिल चुका है, ठीक है? यानी कि सेम वही वाला कंसेप्ट हमारा लागू होगा। और हाँ यहाँ पर आप बाइट्स के अंदर डिफरेंस देख सकते हो, एक ही का डिफरेंस आया। क्यों? क्योंकि हमने ऑलरेडी प्रीवियस सेशन के अंदर देखा था साइज़ ऑफ़ ऑपरेटर ठीक है? क्योंकि कैरेक्टर की साइज़ रैम के अंदर कितनी होती है? वन बाइट होती है तो वो वन बाइट के डिफरेंस के साथ ही इंप्लीमेंट होगा। ओके चलिए, अब उसी तरह से हम यहाँ पर रिपीट करेंगे स्केल ऑफ़ Pointer वाली मेथड। चलिए, यहाँ पर आपको स्केल लगाना होगा दो का, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर। ठीक है, देखते हैं ये होगा आपका W H I T and E ready okay save किया मैंने अगेन कंपाइल एंड रन तो आप देख सकते हो आपका पूरा वाइट जो है वो प्रिंट होकर आ चुका है। ठीक है वन बाय वन देखिए, एक एक बाइट का ही आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। ठीक है तो ये आपकी ऑब्वियसली फ़र्स्ट मेथड होगी, जैसा कि हमने same to same array of pointer के साथ किया था वैसे ही। ठीक है स्केल ऑफ़ Pointer वाली मेथड चलिए तो इसको भी आप नोट डाउन कर लो। हाँ इसको अगेन आप डायनेमिकली बना सकते हो फॉर लूप के साथ। ठीक है तो फॉर लूप के साथ घुमाने के लिए आपको सिंपल क्या करना होगा, एक इंटीजर इमेजिंग कर लो आई देन आफ्टर इसके अंदर फॉर लूप घुमा दो। तो फोर और यहाँ पर आप कर सकते हो i is equal to zero और कहाँ तक आपको घुमानी है, जब तक इसका एंड नहीं हो जाता तब तक। ठीक है तो आप यहाँ पर सिंपल क्या लिख सकते हो, जब तक name of i is not equal to null नहीं आ जाता तब तक आपको आई प्लस प्लस घुमाते रहना है। ठीक है, हम ये लूप ऑलरेडी समझ चुके हैं स्ट्रिंग के अंदर। चलिए, तो तब वहाँ पर आपको क्या करना है, प्रिंट एफ़ करना है। ठीक है, लेकिन उसके अंदर स्केल आपको आई का बढ़ाना है वन बाय वन। ठीक है, अब आप ये सब मिटा सकते हो। चलिए, तो अब हमने कर लिया सेव, अब करते हैं कंपाइल एंड रन। तो अब आप देख सकते हो हमें सेम वही वाला पुराना आउटपुट मिलेगा, white one by one. Okay, तो ये आपकी पहली मेथड थी स्केल ऑफ़ Pointer वाले। ठीक है, चलिए इसको भी नोट डाउन कर लो आप फॉर लूप की मेथड की मदद से। ओके, अब हमारी वही पुरानी दूसरी मेथड जो कि हमने सेम अभी अभी Array ऑफ़ Pointer के अंदर लगाई थी, कौन सी वाली, ईच एंड एवरी कैरेक्टर के लिए अलग अलग हमें Pointer बनाने हैं। ठीक है, वो वाली मेथड भी हम रिप्लेस करेंगे। देखिए फॉर एग्जाम्पल मैंने बनाया सबसे पहले P1, then after हमने बनाया P2, then after P3, P4 and P5। ठीक है, अलग अलग कैरेक्टर्स की वैल्यू, उसकी एड्रेस वैल्यू स्टोर करने के लिए हमारे पास फाइव कैरेक्टर्स थे तो मैंने भी बना दिया फाइव।
Then after आप क्या कर सकते हो, पी वन के अंदर आप एड्रेस स्टोर करवा दो नेम ऑफ जीरो का, ठीक है, यानी कि डब्ल्यू का। उसके बाद एच का एड्रेस स्टोर कराना चाहते हो तो वो आप करा दो पी टू के अंदर, वन बाय वन इंक्रीमेंट करते जाओ, address of name of one, ठीक है। इसी तरह से आपको कितनी बार लिखना होगा, पांच बार लिखना होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर होगा दो, यहाँ पर तीन, यहाँ पर चार, इसी तरह से यहाँ पर थ्री, फोर एंड फाइव, ठीक है। तो ईच एंड एवरी कैरेक्टर का वन बाय वन आपने मेमोरी एड्रेस निकाला और उसको अलग अलग Pointer के अंदर स्टोर करवा दिया, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको प्रिंटफ के जरिए लिखने की ट्राई करेंगे। परसेंटेज यू, उसके ऊपर मौजूद उसकी कैरेक्टर वैल्यू, ठीक है, एंड then after आपको यहाँ पर लिखना होगा क्या, पी वन सबसे पहले and value of P one, ठीक है। तो ये वाली लाइन आपको कितनी बार घुमानी होगी, फाइव टाइम्स भी घुमानी होगी, ठीक है, क्योंकि आपके पास फाइव डिजिट से फाइव लेटर्स है, इसलिए यहाँ पर आ जाएगा P two, then after P three, P four and at last P five, ठीक है। सेम मेथड रिपीट हो रही है जैसा कि अभी अभी हमने देखा Array ऑफ Pointer के अंदर। चलिए तो सेव किया, कंपाइल एंड रन, तो आप देख सकते हो वही आपका पुराना आउटपुट आ गया व्हाइट, क्लियर। चलिए देन आफ्टर हमारी लास्ट जो ऑफिशियल मेथड हम बोलते हैं, राइट, जो कि हमने अभी अभी Array ऑफ Pointer के अंदर भी देखी थी, वहां पर हमने क्रिएट किया था Array ऑफ Pointer, तो यहां पर भी आप सेम क्रिएट कर सकते हो Array ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है। चलिए ट्राई करते हैं हम। यहाँ पर आप Array बना दो। फॉर एग्जाम्पल आपके पास कितने कैरेक्टर हैं, फाइव है ना, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बना दिया फाइव का Array, ठीक है। तो यानी कि बैकएंड के अंदर आपके टोटल कितने पॉइंटर्स क्रिएट हो गए, फाइव, पी ऑफ जीरो से लेकर P of one and up to up to कहाँ तक, पी ऑफ फोर तक, ठीक है। तो आपने इनडायरेक्टली इस तरह से पांच अलग अलग बना लिए। अब वही वाली सेम मेथड हम घुमाएंगे फॉर लूप के जरिए। तो चलिए अब हम इसको देखते हैं फॉर लूप के जरिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने फॉर लूप घुमा दी। अब फॉर लूप के अंदर हम वन बाय वन इन सभी कैरेक्टर्स का एड्रेस इस पॉइंटर्स के अंदर क्या करेंगे, सेव करवाएंगे, असाइन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आई की वैल्यू स्टार्ट करेंगे जीरो से, और जब तक नेम ऑफ आई की वैल्यू नल नहीं आ जाती तब तक हम फॉर लूप घुमाते रहेंगे, I plus plus, and then after one by one इन सभी कैरेक्टर्स का मेमोरी एड्रेस हमें चाहिए पी ऑफ आई के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे P of I is equal to address of name of I, ठीक है। सेम टू सेम वही कंसेप्ट है जो कि हमने प्रीवियसली अभी अभी किया था, ठीक है, Array ऑफ Pointer के अंदर। चलिए मेमोरी एड्रेस असाइन हो जाने के बाद हमारा सिंपल लास्ट काम क्या बचता है, उसको प्रिंट करवाना का, ठीक है। तो परसेंटेज यू उसके ऊपर percentage C and then after सभी की वैल्यू पास कर दो आप, पी ऑफ आई यानी कि उसका एड्रेस आ गया और value of P of I यानी कि उस एड्रेस पर मौजूद एक्चुअल वैल्यू आ गई, ठीक है। तो चलिए ये हमने सेव करवा लिया, अगेन कंपाइल एंड रन, तो अब आप देख सकते हो वही वाला हमारा पुराना आउटपुट आ गया white, one by one digits के अकॉर्डिंग, ठीक है।
तो ये था आपका ऑफिशियल कंसेप्ट जिसको हम बोलते हैं Array ऑफ स्ट्रिंग या फिर स्ट्रिंग ऑफ Pointer, ठीक है, स्ट्रिंग ऑफ Pointer. पहले था Array ऑफ Pointer, ये हो गया आपका स्ट्रिंग ऑफ Pointer, ठीक है। स्ट्रिंग यानी कि हम सभी को मालूम है वन टाइप ऑफ Array ही होता है, लेकिन कैरेक्टर का Array होता है, राइट। तो चलिए इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हो, string of Pointer. Okay, now आपके पास एक और चौथी मेथड है, ठीक है, स्ट्रिंग ऑफ Pointer को अचीव करने के लिए एक बहुत ही शॉर्ट मेथड है आपके पास अवेलेबल, ठीक है, जो कि Array ऑफ Pointer के अंदर अवेलेबल नहीं थी। अब देखिए वो मेथड क्या है, आपको अलग से Pointer बनाने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पर ये पूरी लाइन हम मिटा देंगे, ठीक है। जब भी आप स्ट्रिंग ऑफ Pointer बनाते हो ना, तब आप डायरेक्टली यहाँ पर इस तरह से नोटिफाई कर सकते हो, ठीक है। ये आपका बन गया Array ऑफ स्ट्रिंग या फिर स्ट्रिंग ऑफ Pointer, ठीक है। अब आपको अलग से कोई भी Pointer बनाने की जरूरत नहीं है। हाँ, आप इसी तरह से स्ट्रिंग बना भी सकते हो और साथ ही साथ स्ट्रिंग ऑफ Pointer के अंदर एक ही साथ असाइन कर भी सकते हो, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर जहां पर भी पी लिखा है वहां पर आपको पी नहीं लिखना है, ठीक है। डायरेक्टली आपको क्या लिखना है, नेम ऑफ आई, ठीक है, यहाँ पर लिखना है नेम ऑफ आई और value of name of I, ठीक है। चलिए सेव किया मैंने, again compile and run. Okay, तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो थोड़ा सा हमें इनवैलिड इनिशियलाइजेशन दे रहा है, क्योंकि हाँ जब भी आप Array ऑफ बनाते हो, ठीक है, स्ट्रिंग ऑफ Pointer, तब आपको ये ब्रैकेट्स भी नहीं लगाना है और स्टेप हमारा सिंपल हो गया। चलिए अब कंपाइल एंड रन, तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर क्या दे रहा है, invalid type argument unary have int. Okay चलिए, तो अब आपकी ये फॉर लूप भी नहीं घूमेगी, वन बाय वन जो आप घुमा रहे थे ना अभी तक, वो अब आपकी फॉर लूप भी नहीं घूम रही है। तो क्यों नहीं घूम रही है, चलिए समझते हैं। सबसे पहले हम प्रिंट करवाना चाहेंगे ओनली एंड ओनली एड्रेस, ठीक है, इसको हम मिटा देते हैं। चलिए सेव किया, कंपाइल एंड रन। ओके, तो अब देखिए आप सभी का आपको एड्रेस मिल गया, लेकिन थोड़ा सा गार्बेज वैल्यू टाइप हमें दिख रहा है, ठीक है। यानी कि जब भी आप इस तरह से string of Pointer short method के अंदर बनाते हो तब आपकी फॉर लूप इस तरह से वर्कआउट नहीं करेगी। आप चाहो तो सबसे पहले अलग से प्रिंट ऑफ करवा के देख सकते हो, परसेंटेज यू, ठीक है, एंड देन आफ्टर नेम, ठीक है, देखते हैं इसका आउटपुट क्या आएगा। चलिए इसका एक कंबाइन आउटपुट आ रहा है कुछ इस तरह से, मेमोरी एड्रेस, ठीक है। चलिए अब देखते हैं उसके ऊपर वैल्यू क्या आ रही है, ट्राई करेंगे अगर ये हमें वैल्यू दे रहा है तो, ठीक है, परसेंटेज सी की मदद से सेव एंड रन। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पर आपको बेस एड्रेस मिल गया डब्ल्यू, ठीक है। तो वही वाला हमारा पुराना सेम रूल लागू होता है यहाँ पर। पूरे स्ट्रिंग का एड्रेस आप कभी भी किसी Pointer के अंदर स्टोर नहीं करवा सकते हैं, लेकिन हाँ जब भी आप इस तरह से बनाते हो शॉर्टकट के अंदर तब आपका बेस एड्रेस जो है वो जरूर स्टोर हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। अब अगर आप डायरेक्टली इस नेम को प्रिंट करवाना चाहते हो तो किस तरह से करवाओगे? सपोज डायरेक्टली मैं यहाँ पर लिखता हूँ print F and then after मैंने यहाँ पर लिखा परसेंटेज एस, ठीक है, और अब आप करोगे वैल्यू ऑफ नेम, तो क्या है पूरी स्ट्रिंग प्रिंट कर देगा? चलिए देखते हैं, कंपाइल एंड रन। तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको कुछ भी आउटपुट के अंदर नहीं मिला, ठीक है। तो इस तरह से आप पूरी स्ट्रिंग प्रिंट नहीं करवा सकते, ओके। तो चलिए समझते हैं दूसरी मेथड किस तरह से आप इस मेथड के जरिए, ठीक है, डायरेक्ट शॉर्ट हैंड सिंटैक्स की मदद से पूरी स्ट्रिंग को प्रिंट करवा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक टेम्पररी Pointer लेना होगा, फॉर एग्जाम्पल टी, ठीक है, उसके अंदर आपको नेम पास करना होगा। ये जो आपने Pointer बनाया है ना, ठीक है, वो सेम उसकी वैल्यू आपने पास कर दी अगेन एक नए Pointer के अंदर। फिर आपको एक लूप घुमानी है, क्यों आपको थोड़ी देर के अंदर मालूम चल जाएगा। मुझे यहाँ पर प्रिंट क्या करवाना है, नेम की वैल्यू, ठीक है, यानी कि इनडायरेक्टली टी की वैल्यू, क्योंकि आपने नेम का पूरा वैल्यू किसके अंदर पास कर दिया, टी के अंदर, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर प्रिंट एफ करवाना है क्या, परसेंटेज सी, ठीक है, और वैल्यू ऑफ टी, ठीक है, टी के अंदर मौजूद वन बाय वन सभी कैरेक्टर्स की वैल्यू, और जितनी बार लूप घूमती जाएगी आपको टी की वैल्यू इंक्रीमेंट कराती जानी है, ठीक है। वैल्यू ऑफ टी को क्या कराता जाना है, इंक्रीमेंट कराते जाना है। और लूप आपको कहाँ तक घुमानी है, जब तक वैल्यू ऑफ टी की वैल्यू नल बराबर नहीं आ जाती ना तब तक, यानी कि लास्ट कैरेक्टर बराबर नहीं आ जाती तब तक, ठीक है। चलिए तो इसको हम ट्राई करेंगे, कंपाइल एंड रन। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो आपको सक्सेसफुली व्हाइट देखने को मिल चुका है, ठीक है। वन बाय वन सभी डिजिट्स आपको देखने को मिल गए, ठीक है। अगर आप यहाँ पर स्पेस दोगे तो आपको सभी डिजिट्स या फिर सभी कैरेक्टर के बीच में स्पेस देखने को मिलेगी, देखिए व्हाइट, ठीक है। तो ये था आपका थोड़ा सा शॉर्ट हैंड वर्जन। आप इस तरह से डायरेक्टली यहाँ पर Pointer के अंदर भी पूरी स्ट्रिंग को स्टोर करवा सकते हो, ठीक है। तो चलिए ये था आपका last topic Array of string या फिर Pointer विद स्ट्रिंग का, ठीक है। चलिए इसको आप नोट डाउन कर लो, ओके। तो आज के सेशन के अंदर हमें सिर्फ इतना देखना था, ठीक है। लास्ट सेशन के अंदर हमने देखा था Array सॉरी Pointer कंसेप्ट और स्केल ऑफ Pointer. आज के सेशन में हमने Pointer with Array and string देखा और साथ ही साथ हमारा स्केल ऑफ Pointer का कंसेप्ट भी क्लियर किया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट सेशन के अंदर हम मिलेंगे और तब हम देखेंगे Pointer विथ यूडीएफ और साथ ही साथ call by value and call by reference, okay. लेकिन तब तक आपको ये Pointer का प्रीवियस वाला सभी कंसेप्ट कंप्लीटली क्लियर कर लेना है, ओके।